एक भी रोजगार अभी तक नहीं दे पाए जो दिये भी कुराने ही रोजगार को रिपैकिंग करकर के दिये यह सरकार के कारण ऐसा हो रहा के के पाटक ऐसे पदादिकारी जो बिहारियों को गाली भी दिया था और आज सिक्छक को सैतने के लिए मुख्यमंत्री जी उसको पर बिहार में विपक्ष गिर ही जाती है और एक बार फिर से भाजपा के विधायक हरी भूशन ठाकर बचौल ने नितीश कुमार पर जबर्दस तरीके से हमला बोला है अब आपको बता दें कि हरे भूशन ठाकर बचौल साब तोर पर कहते नजरा रहे हैं कि जब जब तानाशाही की सरकार होती है भरष्टाचारी की सरकार होती है हम उस पर आवाज उठाते है साथ उन्होंने सिक्षकों के मुद्दे को लेकर भी सरकार को गेरा और कहा कि सिक्षकों के साथ जिस तरह का वहवार किया जा रहा है सापतोर पड़ तो यहीं पता चलता है कि कैसे सरकार ताना साही कर रही है और उन्होंने क्या कुछ कहा वो भी सुने जब भी जुलमी और तना साही सरकार रहा है विपक्ष उस पर हमला किया है निरंकुष सत्ता पक्ष को अंकुष देकर विपक्ष आज मार्च निकाल रहा है आप देखेंगे कि पहली कैबनेट में 10 लाकी बात ये लोग करते थे रोजगार की एक भी रोजगार अभी तक नही सची वाल तक निकेंगे तो आकंट सब लोग भरस्ताचार में दुवे हुए किसानों की समस्या है साथ ही सिक्षकों की समस्या है इन सारे सवालों को लेकर भारतिये जनता पाटी आज रचनात्मक सदन में निवाएगी और सरक में भी हम विरोध प्रदर्सन करेंगे कोशिस करेंगे करने के लिए तयार है सरकार करवाई से डरते तर आज निती में नहीं आते हम लोग मुलाहिम सिंग जी कहते कि परिंदा पर नहीं मार सकता है जो ध्यामे क्या हुआ सब के सामने है लेकिन हम लोग तांत्रिक तरीके से प्रत्रशन करेंगे वहां क्या प्रस्थिती बनती है उस हिसाब से फिर रनिति बनाएगा आप लोग ड़ेंगे नहीं अधरने बाला राजनिती करता है डरने ड़ेगा कुन जो होगा चोर होगा तो और आज सिक्षक को सेतने के लिए मुख्यमंत्री जी उसको रखे हुए है वैसे पदाधी कारी पर अभिलंब कारवाई किया जैसा कि आप सुन पा रहे हैं किसा आप तोर पर यहां पर हरी भूशन ठाकुर बशौली ये कहते नजरा रहे हैं कि ये जुल्मी की सरकार है ये सरक के से नितिश कुमार को घेड़ते हुए ये तक कह दिया कि नितिश कुमार को सिक्षकों की मांग सुननी चाहिए चाहिए वो कितना भी नजर अंदज कर ले वो जानते हैं कि सही क्या है और गलत क्या है फिलाल इस वक्त के खबर में इतना ही और भी ऐसे ही तमाम वीडियो ज देखते ही हमारे चानल एकने उस 24 हमारे चैनल को लाइक किजिए सब्सक्राइब किजिए कमेंट किजिए मारे वीडियो पसंद आते हैं तो श्रीयर जरूर किजिए धन्यवाद